महिला पुरुष के लिए वरदान से कम नहीं है सिंघाड़े का आटा। इन कमजोरियों को करता है दूर। महिलाओं और पुरुषों के लिए किसी वरदान से कम नहीं होता है। उसकी रोटी खाने से कई हैरान कर देने वाले फ़ायदे होते हैं। नौ दिनों तक चलने वाले नवरात्रि के पावन पर्व के दौरान लोग माता रानी को प्रसन्न करने के लिए नौ दिनों तक उनकी विधिवत पूजा अर्चना करते हैं। साथ ही नौ दिनों का उपवास भी रखते हैं। व्रत में लोग कई तरह के फलाहारी खाते हैं, जिसमें से एक है सिंघाड़े के आटे से बनी चीज़ें भी शामिल हैं, क्योंकि यह बहुत ही पौष्टिक माना जाता है। व्रत के दौरान एनर्जेटिक बने रहने के लिए सिंघाड़े के आटे की पूरियाँ, पकौड़ी और हलवा खूब खाया जाता है। लेकिन बहुत ही कम लोग जानते हैं कि व्रत में ख़ास तौर से खाए जाने वाला सिंघाड़े का आटा महिलाओं और पुरुषों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। इसमें fibre, protein, manganese, potassium, copper, vitamin B six समेत कई पो, ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो शारीरिक कमजोरी दूर करने के साथ ही कई समस्याओं से राहत दिलाने का काम करते हैं। Hello friends, welcome back to unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ महिलाओं और पुरुषों के लिए सिंघाड़े के आटे खाने के फ़ायदों के बारे में। तो फ्रेंड्स, चलिए आइए बात कर लेते हैं। तो उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अगर आपने पसंद किया है तो उसे लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर भी कर दीजिए। और अगर आपने अभी तक unique tadka को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको इसी तरह की इंटरेस्टिंग videos मिलती रहें। बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। तो फ्रेंड, चलिए अब बात कर लेते हैं ऐसी सात समस्याओं को दूर करने में कारगर है सिंघाड़े का आटा। नंबर वन, पुरुषों की ये कमज़ोरी करता है दूर। सिंघाड़े का आटा पुरुषों में सेक्सुअली कमज़ोरी को दूर करने में काम कर आता है। अगर कोई आदमी यौन दुर्बलता से परेशान है तो उसे गुनगुने दूध के साथ दो से तीन चम्मच सिंघाड़े का आटा खाना चाहिए। इसमें स्पर्म क्वालिटी और काउंट बढ़ता है। इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति में किसी बीमारी के कारण स्टेमिना में कमी आ गई हो तो ऐसी स्थिति में भी सिंघाड़े का आटा किसी वरदान से कम नहीं है। नंबर टू, थायराइड में फ़ायदेमंद। सिंघाड़े का आटा थायराइड और घेंघा जैसी गंभीर बीमारियों में भी बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है। जो लोग इस समस्या से ग्रसित हों उन्हें सिंघाड़े का आटे का सेवन करना चाहिए। नंबर थ्री, पीलिया में दिलाए राहत। पीलिया की बीमारी में शरीर में पित्त दोष बढ़ जाता है। ऐसे में सिंघाड़े का आटा बहुत ही फ़ायदेमंद होता है क्योंकि इसमें पित्त शामक गुण पाए जाते हैं। नंबर फोर, ब्लड प्रेशर करे कम। जिन लोगों को बीपी की समस्या होती है उन्हें अपनी डाइट में सिंघाड़े के आटे को ज़रूर शामिल करना चाहिए क्योंकि इसमें पाए जाने वाले पोटेशियम हाई ब्लड प्रेशर के खतरे को कम करने में मदद करते हैं। नंबर फाइव, वज़न कम करने के लिए अगर आप मोटापे और बढ़ते वजन से परेशान हो चुके हैं तो आपको अपनी डाइट में सिंघाड़े के आटे को ज़रूर शामिल करना चाहिए।
क्योंकि इसमें प्रचुर मात्रा में फाइबर पाया जाता है, जिसकी वजह से इसकी रोटी खाने के बाद काफ़ी देर तक पेट भरा हुआ महसूस होता है और भूख नहीं लगती है, जिससे वज़न कम करने में मदद मिलती है। नंबर सिक्स, स्किन और हेयर प्रॉब्लम के लिए सिंघाड़े का आटा नेचुरल डिटॉक्स के रूप में काम करता है। यह शरीर से सभी टॉक्सिक पदार्थों को निकाल कर स्किन को हेल्दी और ग्लोइंग बनाता है। साथ ही ये बाल झड़ने की समस्या में भी काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। नंबर सेवन, गर्भाशय की कमजोरी को दूर करे। जिन महिलाओं में प्रेगनेंसी में दिक्कत आ रही हो, उनके लिए सिंघाड़े का आटा किसी वरदान से कम नहीं है। जिन महिलाओं का गर्भाशय की दुर्बलता और पित्त की अधिकता से गर्भावस्था पूरा होने से पहले ही गर्भपात यानी मिसकैरेज हो जाता है, उन्हें सिंघाड़े का आटे खाने से लाभ होता है। फ्रेंड्स, I hope सिंघाड़े के आटे से जुड़ी ये जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos, bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thanks for full watch and bye bye and take care all of you.